तो अगर आप देखेंगे, सबसे पहली बात तो यह एक जूटा प्रपोगंडा बीजेपी, आरेसेस, यह कर रही है पुरे देश में कि वख प्रापटी जो है, वो एक प्राइवेट प्रापटी है बीजेपी इसको ऐसा बता रही है, कि यह गौर्मेंट प्रापटी है तो यह एक प्राइवेट प्रापटी है, नमबर वन दूसरा एक जूटा प्रॉपगंडा, बीजेपी, आरेसेस और उनके अलाइस के तरफ से किया जा रहा है कि वर्फबोट के पास देश में नौ लाक चालीस हजार एकर जमीन है ये एक अफवा पहला ही जा रही है, नौ लाक चालीस हजार है, कितने बत्तीस स्टेट वर्फबोट में अगर आप तेविलनाडू, आंध्रा, तेलेंगाना और ओडिसा के तेरा हिंदू एंडूमेंट बोट की प्रॉपटीस को ले लिए तो यहीं पर दस लाक एकर जमीन हो जाती है तो यह जूटा प्रॉपगंडा के जा रहा है के आर्मी, रेलवेस के बाद वर्फबोट, भई आप तेविलनाडू, आंध्रा, तेलेंगाना और ओडिसा में सिर्फ तेरा प्रॉपटीस को कैग ने देखा इन चारों को आप मिला लीजिए, दस लाक एकर हो जाती है पांचवी बात ही है, कि यह जैसा हिंदू धरम में प्रॉपटीस दान दी जाती है, वैसा ही मुसलिम धरम में यह दान दी गई प्रॉपटी है अब उसमें गॉर्मेंट केंटेफेरेंस क्यों हो रहा है, यह आर्टिकल ट्वंटीसिस का वाइलेशन है आर्टिकल ट्वंटीसिक्स में लिखा गया कि कोई भी रिलिजिस डिनॉमिनेशन अपने मजब पे भी चल सकता और अपने जो इम्मुवबल बॉबल प्रॉपटीस में उसको एड्मिनिस्टर कर सकता तो यह जो नरेंदर मोडी की सरकार है, वो वाफ़ प्रॉपटीस को बचाने के लिए, वाफ़ प्रॉपटीस को डेवलप करने के लिए, वाफ़ प्रॉपटीस में एफिशेंसी लाने के लिए, यह बिल नहीं लाई है ये बिल इसलिए लाया गया है ताके हमेशा के लिए वक्फ बोर्ट को खतम कर दिया जाए इसकी मिसाल आपके साम में दे रहा हूँ नाइन्टी नाइन्टी फाइ आक्ट में वक्फ बाई यूजर है याने कोई चीज के इस्तेमाल करने की वज़े से वो प्रापर्टी वक्फ हो जाती है इसा नमाज हो रही एक जगा पर यतीम खाना है खबरस्तान है अब बीजे पी इस बिल में वक्फ बाई उजर खतम कर रही है वैसे अगर आप हिंदू धरम में देखेंगे कई एंडॉमेंट बोर्ट में देखेंगे वहाँ पर बाई यूसेज वो प्लेस रिलियस हो जाती है लौ में है हिंदू धरम के इंडॉमेंट में अब आप मेरे को बताईए एक एक जामपल दे रहा हूँ उत्तर परदेश में एक लाग एकीस हजार रिजिस्टरड वक्फ प्रपरटीज है सुनी वक्फ बोर्ड में उसमें से एक लाग बारा हजार तो वक्फ बाई यूजर है जब वक्फ बाई यूजर खतम हो जाएगा तो कौन सा लौप ले होगा उसके अपर एक ये हो गया ये इनका ये वक्फ बोर्ड बचाने का मतलब ले खीसने का मतलब है दूसरा उसमें क्या है कि कोई पांच साल जो मुसल्मान रहेगा, उसमें लिखावा है प्रैक्टिसिंग मुसल्मान रहेगा, वो ही वफ करेगा, अब प्रैक्टिसिंग मुसल्मान का मतलब क्या है, क्या वो पांच लोगत की नमास पढ़ने वाला होगा, क्या वो दाड़ी होगी, सर पे टोपी होगी, क्या वो रातों में जाके मजजद में अबादत करेगा क्या वो खुरान का हाफ़्िस होगा क्या उसकी वाइफ मुस्लिम होगी या नौन मुस्लिम होगी यह तुम कोनों ते त्यार करने वाले पांच साल प्राक्टिसिंग मुस्लिम है न ये देख लो आप अच्छा कोई ऐसा लौ हिंदू धरम में नहीं है कोई भी कभी भी दान दे सकता है आप ये क्यों लेकर आए बताओ आप कोनों ते मैं प्राक्टिसिंग हूँ नहीं हूँ मैं मुसल्मान हूँ मेरे घर में जाक के देखें के नरेदन बोडी या पिर पांच साल के बाद मोडी बोलेंगे हाओ बटा तो मुसल्मान सटिफिकर्ट लेकर जाओ हाँ तीसरा अब उसमें देख लो तीसरा क्या है उसमें के ये बोला जा रहा है कि कोई भी वक्ट प्रापर्टी जो गॉर्मेंट के खब्जे में है उसका फैसला कलेक्टर करेगा अब आप मेरे को बताईए कलेक्टर खुद गॉर्मेंट का होता एक्जेकुटिव का क्या क कलेक्टर अपने मामल में जजज बन सकता क्या ये तो प्रिंस्पल्स ऑफ नैक्टरल जज्सिस के खिलाफ है आप में मेरा जगड़ा होगा तो आप जजज कैसे बनेंगे तो कलेक्टर को अख्तियार दे रहे हैं कि कलेक्टर तै करेगा अच्छा पिर सर्वे कमिशनर होता है प्रापरटीس को ये बोल दिए कि सर्वे कमिशनर ने करेगा कलेक्टर करेगा सर्वे कमिशनर एक अलग होता है डिपार्टमेंट उसको खत्म कर रहे हैं क्यों कर रहे हैं वह आप उसको प्र आप ये कर रहे हैं कि सेंस्टर औरокांसल में वहाँ पर सिर्फ एक नौन मुसलिम मेंबर होता है मिनिस्टर होता है बाकि के पूरे जितने कैटेगरी से उसे मुसल्मान होता है आप उसको खतम करके मेजॉरिटी नौन मुसलिम को मेंबर बनना चाह रहे है State Workboard में पूरे Muslim members होते हैं उसको आप क्या कर रहे हैं आप उसमें से कम से कम आठ या नौ नौन Muslim को अपाइंट करना चारे हैं State Workboard में election होता है मतवली काटेगरी का MLA MP काटेगरी का और बार कांसल का आप नॉमिनेट करेंगे अच्छा नॉमिनेट क्यों करना चारे है अगर आप Workboard का Act देखेंगे तो Workboard में आपकी property वफ है मैं उसको direct management पांस साल के ले सकता हूँ जब मैं अपने लोगों को नॉमिनेट कर दूँगा उसमे तो मैं direct management ले लूँगा इनकी नियत खराब है उसमे फिर आप ये कह रहे हैं कि अंग्रेशी में दो मेंबर रहेंगे मिनिममम पिर यह जुटा परोगंडा BJP की कि वह पढ़ते नहीं है अलेडी महिला का प्रोविजन है क्या प्रोविजन है अब ये बोरे के दो बनाएंगे अभी जो प्रोविजन है एक लीस्ट टू याने दो से बढ़ सकते आप दो कर दियो खाली उसको वफ का एक ट्रेबूनल है अब ट्रेबूनल में जूटा प्रोवगंडा करते हैं कि ये इसका डिसिशन फाइनल होता है भ आई ट्रेबूनल के जज्ज्मेंट के बाद हाई कोट में रिव्यू पेटिशन डाला जाता है अपील करने से तो लाखो केस कोट में है और रिव्यू पेटिशन में हाई कोट पूरा रिकॉर्ड मगा सकता है तो ये वफ के फेवर में नहीं है फिर इसमें आपने एक क्या है कि अगर कोई वफ की जज़ाद को चोरी से बेशता है उसको दो साल का रिगरस इंपरिजर्मेंट नॉन बेलेबल अभी मोडी जी के दिमाग में ख्याल आया क्या ख्याल आया कि तू वफ की जज़ाद को बेश दे मोडी है तो मुमकिन है क्या मुमकिन है कि तेरे को दो साल नहीं सिंपल इंपरिजनमेंट तेरे को बेलेबल हो जाएगा तो वफ के मफाद में क्या हो रहा है ट्राइबूनल है वफ का ट्राइबूनल उसमें एक डिस्टिक जजज सीजे अपॉइंट करते हाई कोट के एक इसलामिक नॉलेज का जानकार और एक एमिनेंट परसन अब आप क्या करते है रिटाइड डिस्टिक जजज रिटाइड गॉवर्मेंट एम्पलॉई कैसे होगा फिर अगर आपकी कोई वफ की प्रापर्टी है मैं जाके कंप्लेंड करता हूँ कि यह वफ नहीं है तो कलेक्टर विल और अन इंक्वाइरी अच्छा पेंडिंग इ कर दिया कि यह वफ नहीं है तो कलेक्टर साब दस साल ले लेंगे तब भी वफ नहीं देगा वो अपने कंट्रोल में अगर आप देखेंगे इस बिल में वख प्रापर्टी के एफिशेंसी के लिए नहीं बना गया है यह वख प्रापर्टी को खतम करने के लिए बना गया ह अब हिंदू मेंबर्स को या नॉन मुस्ली मेंबर्स को पॉइंट कर रहे हैं भई आप उत्तर परदेश में जाईए उत्तर परदेश में जो काशी बोर्ड है वहाँ पर तो क्लियर लिखावा है कि हैस्टू भी हिंदू अगर हो हिंदू धरम छोड़ेगा तो मेंबर्शिप चले जाएगी फिर आप देखरीजिए जाकर आप यह जो आपका टेमिलनाडू का एक्ट है चेलेंगाना का इंडूमेंट आक्स है आंध्रा का है ओडिसा का है इसमें सब लिखा गया कि only हिंदू विल बिकम दे मेंबर अच्छा हिंदू की परिभाशा क्या है संभीधान मे हिंदू, सीख, बोध और जेंग मगर इन मंदिरों में सिर्फ हिंदू बनेगा मेंबर अब मिसाल के तोर पर मुंबई में इस ट्रस्ट में है आपका कौन सा मंदिर है सिद्धी विनायक है गुजरात में सोमनाद की मंदिर वो भी ट्रस्ट में आता वहाँ पर आप किसको बनाते हैं मंबर आप आप एक बास समद्धिए तिरुपती के प्रसाद में घी में एनिमल फैट आया तो इतराज हो रहा है बिल्कुल सही है नहीं होना चाहिए अगर हुआ तो मगर आप हमारे धरम के संस्थानों में आप कैसे नो मुस्लिम को बनाएंगे प्रसाद में आप बोल रहें कि एनिमल फैट आ गया तो घलत है भर हम भी मानते हैं गलत है नहीं आना चाहिए उनकी आस्ता है महर यहां पर हमारे धरम में यह तो वर्क बोट तो है मुस्लिम धरम का इस्ता है तो इसलिए यह जो बिल मोडी लाए हैं उनकी सरकार लाई है वो वर्क प्रापरिडिस को चीनना चाहरे अच्छा अभी हाजी मलंग की दरगा है एक नाच छिंडे का स्टेटमेंट है को दरगा नहीं हम नहीं मानते अब यह खानून बनेगा तो कलेक्टर साब के पास जाएंगे कोई कलेक्टर बोलेगा नहीं नहीं यह दरगा नहीं है यह तो कुछ और है यह inquiry order कर देगा यह कैसे होगा बताईए आप अच्छा एक मैं ठेहरी इसमें A.S.I. के protected monuments भी है A.S.I. चाहता है कि पूरा ही निकाल दिया जाए वकबोट से A.S.I. का section 16.1 पड़ी आप वो यह बोलता है कि the religious character of any protected monuments can never be changed तो यह इसलिए हम कह रहे हैं कि यह वकबिल जो नरेंदर मोडी लाए है वो वकब की properties को बचाने के लिए नहीं वकब के properties को efficient बनाने के लिए नहीं अच्छा जो वकबोट को मतवली 7% डेते थे अपने income का उसको आप 5% कर दिये यह कौन सा वफ के मफाद में काम कर रहें बताओ वाब तो इसलिए यह सब एक मुसल्मानों से उनकी मस्जिदों को चीनना चाते हैं दरगाओं को चीनना चाते हैं खबरस्तानों को चीनना चाते हैं इसलिए इस बिलकुल आए हैं लो हुआ एक ये वाद है के बाद है कर Igna y जा रहों भाग़ु भाग नहीं है पुलिया भुलिया तो कौन हाँ देखो मेरे भाई सुनो आप सुनो आप सुनो आप सुनो एक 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 आप हाँ बिलकुल सही किया बिलकुल ने सुनतो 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 अरे भाई भाई साब आपका जो जगडा है सभी के माडम से जगडा करो ना उससे अरे सुनतो जवाब देना मेरा काम है तुम नहीं आप देखिए हम जवाब देंगे हम जवाब देंगे हम जवाब देंगे आप सवाल कर लिए सुनो अभी आप जिसा चारे नहीं दूंगा में आप मोडी है क्या नहीं है ना मोडी आप तो रुख जाएए आप मोडी तो नहीं है ना मेरे पीछे ADC बे तो नहीं भी जाएंगे ना सुनिए मेरा जवाब यह है कि आप लोग जूट चलाएं आप लोग विल्कु वो जूट है हम बोल रहें तो नहीं हम आपको बोल रहें जूट है वो आपको सुनतो लीजिए इंडिया टीवी के रज़स शर्मा ने तारीफ की इसकी अब आपको पसंद या गए बोलना है बोल रहा हूं इंडिया इंडिया टीवी के रज़स शर्मा ने कहा कि जलील ने कलेक्टर को रेपजेंटेशन दिया, बास नौजवान जजबात में थे, इम्तिया जलील ने कहा के खतम खिस्सा, और रजजश शर्मा जी ने अपने इंडिया टीवी पर कहा, के बहुत अच्छा किया उनों ने, ये क्या, आप तो तारीफ भी करो, इतने बड़ा माराश्टरा की तारीख में, ये सबसे बड़ा मुसल्मानों का पर्टेस्ट था, सुन तो लीजिए, शायद आपकी पैदाएस से पहले एक पर्टेस्ट मुंबई में हुआ था, शाबानों के वक्त, उतना ही बड़ा पर्टेस्ट हुआ, लोग ये कह रहे थे कि लोग नही आएंगे, दस हजार गाडियों से पूरे माराश्टरा से लोग निकल कर रहे, पीसफुल पर्टेस्ट था, पीसफुल पर्टेस्ट में बात हुई, और वो बात हम रखे, अब रहा सवाल सेकेंड पर्टेस्ट भी होगा, मुंबई में होगा, अगर हमारे डिमांड्स को मार राश्टा सरकार नहीं मानेगी, तो आजाद मैदान में पर्मीशन लेकर हम यह पर्टेस्ट करेंगे, और यह पर्टेस्ट जारी होगा.